हेलो गाइस कैसे हैं आप सब उम्मित करता है बहुत ही बढ़ियान होगा तो चलिए एक और नई फिरेस वीडियो के साथ करते हैं स्टार्ट आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार है लेकिन बहुत से लोग हैं जो ऐसा सोचते हैं जो लिंक बिल्डिंग यह जो टॉपिक है यह Tech Channel का नहीं होना चाहिए यह उन चाहिए जो की नई यूटुबर को सपोर्ट करते हैं उनकी नहीं नहीं चीज़े सिखाते हैं या फिर बिस्नसमेंस को सिखाते हैं किस तरीके से उनकी जो बिस्नस है बहुत जादा ग्रोप कर सकती है लेकिन मैं समझता हूं यह जो लिंक पर वो जाते रहते हैं आखिर तक कुछ नहीं मिलता सिवाई advertisement के तो उनको अगर पता हो कि link building क्या है तो वो इस चीज को समझ सके हैं और उसी वक्त जब एक के बाद एक add आना start हो जाए वो उस जगे से quit कर सकते हैं इससे एक अच्छी चीज भी होगी जो लोग सच में महनत करत हैं लोग उनकी page में जाएंगे अच्छी चीज़े पढ़ेंगे वहाँ पर advertisement देखेंगे पैसे वो लोग कमाएंगे और जो लोग कुछ भी नहीं करते दूसरों की content को copy करके अपनी website पर paste करते हैं या फिर एकदम हुबा हूँ copy करके वही चीज लिख देते हैं और साथ ही advertisement भी दे देते हैं बहुत सारे backlink यूज कर लेते हैं जिसकी बारे से वो बहुत अच्छी पैसे कमा लेता है जबकि उनमें कुछ talent ही नहीं उनमें knowledge ही नहीं तो अगर आप समझते हैं कि यह चीज सही नहीं है तो वीडियो को आखिर तक देखिए बताऊंगा link building होता क्या है backlink क्या होता है यह पूरा system किस तरीके से काम करता है और यहां पर अच्छी चीज कितनी है बूरी चीज कितनी है फिलाल बूरी चीज़ों में उन्हीं चीज़ों को बताऊंगा जो होता है और जिससे आपको ज्यादातर प्रहतरा तो कुछ नहीं है लेकिन आपका समय बरबाद होता है तो अच्छली स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को क्योंकि बहुत ही helpful और knowledgeful वीडियो में बनाता हूं जो आपकी daily life को और भी आसान बनाता है और सब्सक्राइब कर ही रहे हो दोस्तो तो notification बिलको भी हमारी टेक रिलेटिट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो अगर आपको समझना है link building क्या है तो आपको search engine optimization क्या है ये समझना पड़ेगा और इस बारे में मैंने वीडियो पहले ही एक बना के रखा है कि search engine optimization क्या होता है link मैं description में दे दूँगा अगर आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं search engine optimization क्या होता है फिर भी थोरा सा जो की है मैं आपको बता देता हूँ search engine optimization से आपकी जो website है उसको ranking में आप लाव सकते हैं अब इसके बाद से सुरू हो जाता है link building का काम अब आपकी जो website है उसका एक ना एक तो link है link वो होता है जो आपकी website का address होता ह है अगर आप आसान भासा में कहें तो आपकी website का जो web address है वही आपकी link है उस वो तो आप website जब बनाते हैं उसके बाद आपकी जो link है वो आपको google provide करवा देता है कि यह आपकी जो है web page का link है लेकिन आप नए-ने website तयार किये हैं उसके बाद आपकी website को किसी को पता ही नहीं है इस नाम का website है तो आपको अगर आपकी website को पैचान में लाना है तो आपको क्या करना होगा बहुत सी website से जो ज़्यादातर लोग visit करते हैं तो आपको simply वहाँ जाना होगा वहाँ जाके अगर आप ऐसा कुछ कर सके जहां से वो लोग आपकी website के बारे में जान सके आपके website ति वेबसाइट में ध्रू हो सके और कुछ देर आपकी वेबसाइट में रहें, तो उनको ऐसा लगे कि हाँ यह वेबसाइट अच्छा है, उनको याद रहेगा, हो सकता है, वो डेल्ली नोटिफिकेशन के लिए भी आपकी जो सक्स्राइट है उसको देखना चाहेगा तो एस चार महीने के बाद आपकी website की जो ranking है वो बदल सकता है अगर आप continuously उस चीज के पीछे मेहनत कर रहे हूँ आपकी content अच्छा है, आपकी design अच्छी है, आपकी website देखने में खुबसूरत लगता है आपको knowledge है उस बारे में जो लोगों को पसंदार आए तो ऐसे में चार महीने बाद बाद आपकी website बहुत तेजी से grow करेगा पहले तो zero में ही रहता है, उसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ता है और average लोगों का जो website ranking होता है, वो 3 से 5 के बीच होता है इंडिया की अगर बात की जाए तो क्योंकि यहाँ पे बहुत जादा websites available हैं और किसी में भी बहुत कम ही websites हैं, जो इनमें बहुत जादा अच्छी काम किये जाते हैं लेकिन average जो ranking होता है, वो 3 से 5 के बीच ही रहता है अब यहाँ पे सुरू होता है back link का काम आपकी website का जा link है, उसको अगर आप place कर सकते हैं किसे ऐसे website पे जैसा कि मैंने बोला वो बढ़े हैं तो वहाँ से आपकी website में कोई भी आ सकता है तो आपने क्या किया, उसी website पे एक और link पेस्ट किया जो की आपका link था और admin ने आपको permission भी दिया तो ऐसे में क्या हुआ, उस website को जब किसी ने विजिट किया उसके बाद आपकी भी website को वो विजिट कर सकते हैं तो इस चीज को कहा जाता है back link अब back link की भी गलत इस्तमाल होता है बहुत से बुड़े लोग मिलते हैं बहुत सी चोटी चोटी websites तयार कर लेते हैं और उनका motive होता है पैसे कमाना तो वो कुछ भी लाके डाल देते हैं और उसके बाद क्या करते हैं एक दूसरी की website की link को share कर देते हैं और किसी ऐसे एक से हाथ मिला लेते हैं जो उनहीं की तरह है और उनकी website एक अच्छी level पर पहुँच शुकी है तो ऐसे में वो सब एक साथ अपना grow करते हैं जबकि उनमें कोई talent ही ही नहीं उनमें किसी मतलब कोई मतलब उनमें value ही नहीं है उन चीज़ों को देखने की फिर भी आप forwarded हो जाते हैं उन ads को देख लेते हैं जिनकी बज़े से उनको पैसे मिल जाते हैं अब इसमें आपका कोई नुकसान नहीं है सिभाए आपकी समय बरबादी और data की बरबादी के और साथी साथ आपका अगर smartphone से serving कर रहे हो प्राउसिंग कर रहे हो तो ऐसमें आपकी battery जो है वो भी consume कर लेगा यहाँ पर अब बताते हैं इस चीज की जरूरत क्यूं है link building की जरूरत क्यूं है अगर आप कोई businessman हो तो यहाँ पर भी आपको कोई नहीं पैचानता तो अगर आप अपनी link build करने के बाद अच्छी तरीके से कुछ websites पर place कर सकते हो तो यहाँ से आप बहुत मोटी रकम कमा सकते हो अच्छी पैसे कमा सकते हो अच्छी knowledge लोगों को दे सकते हो और अच्छी चीजों के बदले आपको यहाँ पर पैसे भी मिलेंगे तो simply यही कुछ काम होता है link building का अब link building को आप चाहें तो बुड़े काम में भी ले सकते हैं अच्छे काम में भी ले सकते हैं लेकिन याद रखिएगा Google की जो web pages होते हैं आप जो websites बना रहे हैं उसकी भी कुछ guidelines है उनको अगर आप तोर दोगे तो यहाँ पर आपकी website एकदम finish एकदम खतम तो इन चीजों को ध्यान में रखिए ये कोई सरल चीज नहीं है बहुत ही जटिल चीज है इसको एकदम सरलता से मैंने आप लोगों को समझाने की कोसिस की है जिसकी बज़े से बहुत सी चीज़े मैंने नहीं बोला इस वीडियो के साथ तब तक के लिए गुद बाई